राधे राधे दोस्तों, PWD recruitment 2022 release हो चुकी है, जिसके लिए दोस्तों आठवीं क्लास वाले भी आवेदन कर सकते हैं। और यह जो वैकेंसी है दोस्तों वो सेंट्रल गवर्नमेंट की है। आठवीं क्लास में दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब। दोस्तों यह जो notification रिलीज़ हो चुकी है दोस्तों वो PWD Department से ही रिलीज़ हो चुकी है। इसकी ऑफिशियल जो वेबसाइट है वह PWD ने ही रिलीज़ करवाई है दोस्तों। इसमें दोस्तों कौन-कौन कैंडिडेट एलिजिबल होने वाले हैं दोस्तों, जो लोग यहाँ पर 8 स्टैंडर्ड पास हुए हैं वह सब इसमें आवेदन कर सकते हैं। फिर चाहे वो मेल हो या फीमेल कैंडिडेट कोई भी हो, ऑल इंडिया में कोई भी इसे अप्लाई कर सकता है। सैलरी की अगर बात करें तो आपको गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से यहाँ पर सैलरी मिलेंगी। दोस्तों क्या इसमें मेल फीमेल अप्लाई कर सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, इसमें मेल फीमेल और इंडिया में कोई भी हो इसमें अप्लाई कर सकता है। दोस्तों वैकेंसी का नाम क्या होने वाला है? वैकेंसी का नाम यहाँ पर मल्टीटास्किंग स्टाफ होने वाला है, जो कि PWD MTS। ठीक है दोस्तों, इसमें अब एलिजिबिलिटी और सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा दोस्तों? दोस्तों इसमें एलिजिबिलिटी ये होने वाली है, तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया रखा है कि आपकी एलिजिबिलिटी 10वीं, 8वीं, 12वीं और कोई भी ग्रेजुएशन या ग्रेजुएशन से ऊपर वाले भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की अगर बात करें, आपके मेरिट लिस्ट के हिसाब से यहाँ पर आपका सिलेक्शन होगा। अप्लाई करने का जो मोड होगा दोस्तों वो ऑनलाइन होगा। एलिजिबिलिटी की अगर बात की जाए तो यहाँ पर ऑल इंडिया में मेल फीमेल कोई भी हो जो 8वीं कक्षा पास है वो सब इसमें आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट की डिटेल्स के बारे में अगर यहाँ पे जाने तो आप देख सकते हैं जनरल ओबीसी कोई भी हो, कम से कम आपको 18 साल या ज़्यादा से ज़्यादा आपको 45 साल होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में मैंने दोस्तों जैसे कि आपको पहले ही बताया रखा है, PWD की यह वैकेंसी है जो कि MTS की है, जिसमें आपको 8वीं, 10वीं, 12वीं पास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Important Links की अगर बात करें तो जो PWD Recruitment 2022 का अप्लाई करने का जो लिंक है दोस्तों वो मैं आपको जल्द से जल्द प्रोवाइड कर दूंगा, क्योंकि उसकी लिंक अभी एक्टिव नहीं है। जब उसकी लिंक एक्टिव होंगी मैं आपको तुरंत सचेत कर दूंगा। और दोस्तों अगर आपको इस वैकेंसी की notification के बारे में जानना है तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके लिंक पे क्लिक करके आपके पास डायरेक्ट वह notification आ जाएंगी। मिलते हैं अगली वीडियो में। राधे राधे।